हेलो एवरीवन, इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक पार्टिकल स्टार्ट करता है origin से और वो X-axis के अलोंग जो है मूव करता है। सबसे पहले किस पॉइंट पे था, ये पॉइंट ट्वेंटी कोमा जीरो पॉइंट पे था और फिर वो रिटर्न होता है वही सेम लाइन पे और point minus twenty comma zero पे आ जाता है। तो हमें DISTANCE AND DISPLCEMENT फाइंड करना है। तो बेसिक डिफरेंस क्या होता है DISTANCE और DISPLCEMENT में? DISTANCE क्या होता है, एक्चुअल पाथ होता है, और DISPLCEMENT क्या होता है, शॉर्टेस्ट पाथ होता है। और सबसे जो महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो दोनों में डिफरेंस होता है वो है DISTANCE एक स्केलर क्वांटिटी और DISPLCEMENT क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। मतलब कि वेक्टर क्वांटिटी है इसलिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन इसमें दोनों होगा। सबसे पहले तो हम कोऑर्डिनेट एक्सिस को समझते हैं। कोऑर्डिनेट एक्सिस में हम इसको origin बोलते हैं, इसको एक्स वाई एक्सिस बोलते हैं और इसको X-axis बोलते हैं। इसको रिप्रेजेंट ऐसे करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे origin से स्टार्ट होता है। Origin क्या होता है, जहाँ पे X-axis और वाई एक्सिस कट करता है या इंटरसेक्ट करता है। तो यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट इसका कहाँ पे है, स्टार्टिंग पॉइंट ओ पे है और ये X-axis पे मूव करने लगता है। कहाँ पे जाता है, 20 मीटर कोमा 0 मीटर पे, मतलब कि यहाँ पे जाता है। ठीक है, यानी कि ये मूव ऐसे करता है। उसके बाद वो रिटर्न होता है अलोंग द सेम पाथ, यानी कि इसी पाथ पे रिटर्न होता है और कहाँ पे चला जाता है, ये माइनस ट्वेंटी कोमा जीरो पे, यानी कि इसका स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे था और एंड पॉइंट कहाँ पे होता है ये, फिर मतलब कि ये इसी पाथ पे रिटर्न होता है और यहाँ तक पहुँच जाता है। ये बात क्लियर है। यानी कि अगर यहाँ पे पूछा जाए कि DISTANCE कितना ट्रेवल किया, तो DISTANCE कितना ट्रेवल किया, सबसे पहले तो 20 इधर गया, फिर 20 वापस आया origin के पास तक पहुँचा, अगेन 20 किधर माइनस X-axis की तरफ गया, यानी कि 20 अगेन वो तय किया, यानी कि DISTANCE वो कितना ट्रेवल किया, distance travel by the particle is equal to 20 plus 20 plus 20 which is equal to 60 metre. चूंकि एक स्केलर क्वांटिटी तो इसका डायरेक्शन नहीं देंगे हम लोग। अब DISPLCEMENT पे आते हैं। ये DISPLCEMENT कितना हुआ, कितना तय किया। अगर हम DISPLCEMENT का बात करें तो DISPLCEMENT क्या होता है, ये होता है शॉर्टेस्ट पाथ। ठीक है, DISPLCEMENT क्या होता है, शॉर्टेस्ट पाथ, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ पे था और एंड पॉइंट कहाँ पे, यहाँ पे है। मतलब कि अगर यहाँ पे हम देखें तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, यहाँ पे minus twenty minus zero, minus twenty minus zero which is equal to minus twenty. यहाँ पे डायरेक्शन क्या बताता है कि निगेटिव डायरेक्शन की ओर इसका DISPLCEMENT है। ठीक है, माइनस ट्वेंटी मीटर क्या हो जाएगा यहाँ पे इसका DISPLCEMENT हो, और we can say 20 metre in negative direction, negative direction. Clear है।